नाम और नामी अभेद है नाम हुआ शब्द शब्द जिस व्यक्ति या वस्तु का द्योतक है वाचक है होँआ नामी नाम और नामी एक है कैसे यह मैं योग की द्रिष्टी से स्पष्ट करूँगा आपके सामने बहुत आसान है साधरन्त हम लोग सोचते है वस्तु और नाम अलग है यह से यह एक कलम है कलम एक नाम हुआ और कलम एक वस्तु है हम लोग काते हैं ना मीठी बातों से काम थोड़ी चलता है कुछ करड़ा पड़ता है बातें कम काम ज्यादा हमारी प्रधान मंत्री थी इंद्रा गांदी जी उन्होंने यह नारा दिया था तो सुनने में तो यह बहुत अच्छा लगता है बातें कम काम ज्यादा लेकिन जब इसे योग की द्रिष्टी से हम देखते हैं जब हम इसे मन की द्रिष्टी से देखते हैं तो मन शब्द में और शब्द के अर्थ में अंतर नहीं देख पाता है जैसे अभी अगर मैं बोलूँ अचार तो देखेंगा आप में से बहुतों के जीप पानी आना शुरू हो जाएगा इमली घटी इमली जीप पानी आना शुरू होगा कैसे हो गया हो सकता है आप में से सबको नहीं हो लेकिन बहुतों को होगा अगर एक भी व्यक्ति को होता है इसका रता है कि यह सही है मन मन शब्द और उससे संबंदित वस्व में अंतर नहीं कर पाता रहा है और मन की प्रतिक्रिया दोनों में बराबर होती है इसलिए अगर कोई आपको बोले तुम गढ़े हो आप तुर्द गुस्षे में आ जाते हैं कहा जाता है जख्म तो ठीक हो जाता है घाव भर जाते हैं लेकिन शब्द के बने घाव ठीक नहीं होते क्योंकि जो जख्म होते हैं न शरीर पर लगते हैं और जैसे से शरीर ठीक होता है कहीं पर वह मन भी ठीक होना शुरू हो जाता है लेकिन शब्द मर्मान तक मार मर्मान तक चोट नहीं होती है शब्द मर्मान तक होते हैं सीधे मन को जाके मारते हैं आप जगड़ा कर लें जो कर लें कभी भी गल्प शब्दों का वैभार नहीं करना चाहिए भगवान को हम लोग प्रत्यक्ष तो देखने ही पाते है यह जो हमने साधरन सी वाद कही शब्द और उसका अर्थ मन के लिए दोनों समान है उसी प्रकार भगवान और उनका नाम मन के लिए समान है बक्ति शास्त्र में बार बार कहा जाता है नाम नामी अभेद शीराम किस देव हमेशा कहते थे नाम नामी अभेद तो यह दूसरी दास जी की भी बात नहीं है शीराम किस देव की बात नहीं है या बक्ति शास्त्र में या बहुत ही प्रचलित सत्य है जो वास्त्रम में योग पर आधारित है या बहुत है जो वास्त्रम या बहुत है